देखिए अब हमारे पास क्वेश्चन है कि find a probability that a leap year selected at random will contains 53 Sunday. ठीक है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी leap year में कितने डेज होते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा कि leap year, ये आपने पढ़ा है कि किसी भी leap year में 366 डेज होते हैं। ठीक है, तो अब वन वीक में कितने डेज होते हैं, तो वन वीक इक्वल टू हो गया हमारा सेवन डेज। ठीक है, leap year में हो गया 366 डेज और वन वीक में सेवन डेज। अगर हम लोग सेवन से डिवाइड कर लें 366 को, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन, यहाँ सिक्स, सेवन टू जा फोर्टीन, तो यहाँ हमारे पास दो दिन बच जाते हैं। यानी हमारे पास वीक कितने हुए 52 और डेज़ हमारे पास कितना रिमेनिंग है टू डेज़। तो हम लोग बोल सकते हैं ना कि 52 वीक्स एंड टू डेज़ रिमेनिंग। ठीक है, अब ये जो दो दिन हमारे पास बचते हैं उस दो दिन में क्या हो सकता है, संडे भी हो सकता है, मंडे हो सकता है, इस तरह से कोई भी डेज हो सकता है ना। तो मान लेते हैं कि वो जो दो दिन हमारे पास बचे हुए उसमें संडे एंड मंडे आ गया, ठीक है, या फिर मंडे और ट्यूसडे हो गया, ठीक है, इसी तरह से ट्यूसडे और वेडनेसडे हो जाता है, Wednesday and Thursday, Thursday and Friday, Friday and Saturday, और लास्ट बचता हमारे पास सैटरडे और संडे। यही हो सकता है ना पॉसिबिलिटी। क्या इसको छोड़ के और कुछ हो सकता है, थोड़ा सोचिए। देखिए ये जो दो दिन हमारे पास बचे हुए हैं, ठीक है, ये जो दो दिन हमारे पास बचे हुए हैं उसमें या तो संडे मंडे आएगा, है ना, अगर संडे आएगा उसके बाद क्या आएगा, मंडे आएगा, अगर मंडे होगा तो उसके बाद क्या आएगा, ट्यूसडे, ट्यूसडे होगा तो उसके बाद क्या आएगा, वेडनेसडे, और इस तरह से सेवन हमारे पास केसेस हो गए, यानी ये पॉसिबल आउटकम्स हो गए। इसमें से आपसे क्या पूछा गया है, हमें पूछा गया है कि 53 संडे, यानी यहाँ पर देखिएगा, ध्यान दीजिएगा कि 52 वीक्स में 52 संडेज तो है, है ना, चाहे संडे हो चाहे मंडे हो, कुछ भी डे हो, वो 52 है, वो कंफर्म है। लेकिन वो जो दो दिन हमारे पास बचे हुए हैं उस दो दिन में क्या फिर से संडे आ सकता है या मंडे आ सकता है, यही आपसे पूछा गया है कि उस दो दिन में क्या फिर से संडे आने की चांसेस है। तो इसीलिए हमसे पूछा गया है कि फाइंड द Probability, है ना, leap year में आपको 53 संडेज का Probability निकालना है। क्वेश्चन समझा आपने कि 52 संडेज ये तो कंफर्म है, लेकिन 53 नंबर में भी फिर वो संडे आ जाए, इसकी Probability आपसे यहाँ पूछा गया है। तो हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे कि Probability, है ना, यहाँ मान लीजिए हम अगर Probability निकालते हैं कि Probability अ leap year, ठीक है, leap year हैविंग 53 क्या संडेज या संडे। तो यहाँ देखिए संडे कितना हमारे पास, या तो यहाँ पर सैटरडे संडे में एक संडे आ रहा है, ये हमारे पास देखिए दिस वन, ठीक है, इसको अगर हम रेड पेन से यहाँ करें आपके लिए, देखिए ये एक यहाँ पर हो गया संडे और एक आप देख रहे हैं यहाँ संडे, मंडे में संडे है, तो यहाँ पर एक संडे आपको यहाँ मिल गया और एक संडे आपको यहाँ मिल गया, ठीक है। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं यहाँ पर कितना संडे है, टू। कितना है संडे बताइए, टू, यानी कि फेवरेबल आउटकम्स कितना आपके लिए, टू। आउट ऑफ कितना में केस कितना था यहाँ पर, one two three four five six seven, seven case में, तो टू बाई सेवन। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा हमेशा कि अगर आपसे यहाँ संडे के जगह में कोई भी दिन पूछा जाए, संडे हो, मंडे हो, ट्यूसडे हो, वेडनेसडे हो, थर्सडे हो, फ्राइडे हो या सैटरडे हो, ठीक है, आंसर क्या आएगा, टू बाई सेवन। किसके लिए, leap year केस में। अगर यही चीज़ अगर ordinary year हो तो क्या होता है, तो चलिए उस पर बात करते हैं कि ordinary year होगा तो आंसर क्या होगा।
कि what is the probability that an ordinary year has 53 Mondays. जैसा कि आप सब जानते हैं कि किसी भी ordinary year में 365 डेज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख लिया कि ordinary year has 365 days. अब अगर हम ये पता करना चाहें कि इसमें कितने वीक्स होते हैं और कितने डेज यहाँ बचे रहते हैं हमारे पास, तो हम लोग क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड कर लेंगे ना, क्योंकि वो आपको पता है कि one week equal to seven days. तो यहाँ मैंने सेवन से डिवाइड किया, सेवन से डिवाइड करने से हमारे पास फिफ्टी टू वीक्स और वन डे, यानी आप लिख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास कितना हो गया, फिफ्टी टू वीक्स है। वीक्स कितना है, फिफ्टी टू, और कितना दिन बचा हुआ हमारे पास, वन डे। ये आपने समझा कि fifty two weeks and one day हमारे पास रहते हैं हमारे। अब ये वन डे जो यहाँ पर है, ये ध्यान समझिए कि यहाँ फिफ्टी टू जो है उसमें fifty two Monday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, कोई भी डे, ये फिफ्टी टू है, ये कंफर्म है। यानी ये जो एक दिन बचा हुआ है उस दिन हो सकता है फिर से संडे आ जाए, हो सकता है ना, बस समझा आपने। ये देखिए फिफ्टी टू वीक्स तो कंफर्म है और फिफ्टी टू वीक्स है, यानी कि फिफ्टी टू यहाँ पर Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday हो सकता है। लेकिन ये जो एक दिन बचा हुआ है उस दिन अगेन अगर संडे आ जाए या मंडे आ जाए या ट्यूसडे आ जाए, तो इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि मंडे जो है वो फिफ्टी थ्री हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वही Probability फाइंड आउट करना है कि फिफ्टी थ्री मंडे उस ordinary year में होंगे या नहीं होंगे, इसका Probability क्या होगा। तो यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे कि रिक्वायर्ड Probability, या फिर आप लिख सकते हैं कि <clears throat> probability ordinary year has, ठीक है, ordinary year हैविंग फिफ्टी थ्री है ना मंडे। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, मंडे हो या ट्यूसडे हो, वेडनेसडे हो, कुछ भी हो, इसका आंसर यही आएगा आपका कितना, क्योंकि यहाँ पर देखिए मंडे कितना है हमारे पास वन, तो यानी वन आउट ऑफ कितना, one two three four five six seven, यानी सेवन डेज में से वन डे, यानी कि वन बाई सेवन, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा।
अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, a bag contains five red balls and some blue balls, है ना। यहाँ ब्लू बॉल्स आपके पास कितने हैं वो आपको नहीं पता है। If the probability of drawing a blue ball, लेकिन ब्लू बॉल का जो Probability है from the bag is thrice, ये क्या है, thrice that of the red ball, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन अगर रहे तो हम इसको कैसे सॉल्व करें, ठीक है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ लेट कर लेते हैं कि let the number of blue balls, ठीक है, क्योंकि हमें ब्लू बॉल्स निकालना है, तो ब्लू बॉल्स के नंबर को मैंने क्या लेट कर लिया, x, and the and the number of red ball, तो रेड बॉल हमें यहाँ गिवन है कि रेड बॉल्स हमारे पास कितना है बताइए, फाइव। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितना हो जाएंगे, यानी कि टोटल नंबर ऑफ बॉल्स वो कितना होगा हमारे पास, तो क्या करेंगे एक्स प्लस फाइव या फाइव प्लस एक्स, कुछ भी आप लिख सकते हैं क्योंकि प्लस कर रहे हैं इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, तो यहाँ लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, है ना, क्वेश्चन के अनुसार यहाँ आपसे बोला गया, देखिए यहाँ ध्यान से पढ़िएगा, if the probability of drawing a blue ball, यानी कि probability of a blue ball, ठीक है, यानी ब्लू बॉल का जो Probability है, इस तरह से हम लोग लिखते हैं probability of a blue ball, तो ब्लू बॉल का जो Probability है वो क्या है, थ्राइस है, है ना, तीन गुना अधिक है। थ्राइस मतलब क्या हुआ, तीन गुना है, किससे, Probability अ रेड बॉल का, रेड बॉल्स। ये आपने समझा कि ब्लू बॉल का जो Probability है वो रेड बॉल के Probability का थ्री टाइम्स है। बस इस लाइन को अगर आपने समझ लिया तो इसके बाद इजीली आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए किसी भी नंबर का अगर हम लोग Probability निकालते हैं तो क्या करते हैं, फेवरेबल आउटकम्स को ऊपर लिखते हैं, यानी ब्लू बॉल्स को हम लोग ऊपर लिखेंगे। ब्लू बॉल कितना हमारे पास, एक्स, आउट ऑफ कितना में, आउट ऑफ कितना में, एक्स प्लस फाइव, यानी टोटल नंबर्स को, बॉल्स को हम लोग क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे। तो ब्लू बॉल का Probability कितना हो गया, x by x plus five equal to three into, यानी तीन गुना है ना, किसका, रेड बॉल का Probability का। तो रेड बॉल का Probability कैसे निकालेंगे, तो रेड बॉल हमारे पास है कितने, फाइव, आउट ऑफ कितना में, एक्स प्लस फाइव, यानी फेवरेबल आउटकम्स ऊपर लिखते हैं, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हम लोग नीचे लिखते हैं। अब इसको आपको सॉल्व करना है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है। देखिए अगर आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करने चल जाएंगे तो यहाँ थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, लंबा हो जाएगा। उससे आपको क्या करना है, इससे ईजी करने के लिए x plus five, x plus five cancel, काफ़ी इजीली आप इसको कट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक्स इक्वल टू कितना हुआ हमारे पास, three into five that is fifteen. तो एक्स क्या निकला हमारे पास, फिफ्टीन। तो हम लोग बोल सकते हैं ना कि हमें क्या निकालना था, नंबर ऑफ ब्लू बॉल्स। तो देयरफॉर हम लोग लिख सकते हैं कि दस नंबर ऑफ ब्लू बॉल्स, है ना, नंबर ऑफ ब्लू बॉल्स कितना हो गए बताइए, फिफ्टीन हो गया आंसर। ठीक है, कि ब्लू बॉल का नंबर हमारे पास कितना है, फिफ्टीन है। ठीक है, आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा।